आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। अयोध्या के राम मंदिर में हुई प्राण प्रतिष्ठा के बाद प्रदेश में मनी दीवाली। राष्ट्रपति ने दिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, प्रदेश के अवनीश तिवारी को भी किया गया सम्मानित। आज से भोपाल में राज्य खनिज मंत्री सम्मेलन का आयोजन और विकसित भारत संकल्प यात्रा प्रदेश में जारी। 25 जनवरी से राजभवन में यात्रा पर आधारित प्रदर्शनी का आयोजन। अब समाचार विस्तार से। अयोध्या में भव्य श्रीराम मंदिर में रामलला के विग्रह के प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर प्रदेश में कल दिवाली मनाई गई। लोगों ने घरों में दिए जलाकर रोशनी की, वहीं देर रात तक आतिशबाजी होती रही। आज सुबह तक मंदिरों में धार्मिक आयोजन का सिलसिला जारी है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि भगवान श्री राम की अयोध्या में गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन ऐतिहासिक घटना है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में भी भगवान राम के जहां जहां चरण पड़े हैं, लीलाएं हुई हैं, उन धार्मिक स्थलों को पर्यटन के रूप में विकसित करेंगे। मुख्यमंत्री श्रीराम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर मुख्यमंत्री निवास में आयोजित दीप प्रज्वलन कार्यक्रम में बोल रहे थे। मुख्यमंत्री निवास पर कुल ग्यारह हजार एक सौ एक दीप जलाने का कार्यक्रम आयोजित किया गया। मुख्यमंत्री निवास दीपों की रोशनी से जगमगा उठा। जगह जगह रंगोली और आकर्षक साज सज्जा की गई थी। इसके पूर्व मुख्यमंत्री ने जनप्रतिनिधियों के साथ ओरछा में श्री राम राजा सरकार के दर्शन कर पूजा अर्चना की। मंदिर परिसर में ही उन्होंने श्री राम राजा लोक के मॉडल का अवलोकन किया और उसकी प्रगति के संबंध में जानकारी हासिल की। डॉक्टर यादव ने कहा कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में देश एक नए सांस्कृतिक अनुष्ठान की, एक नए पर्व की अंगड़ाई ले रहा है। पूरे देश और प्रदेश में त्योहार का वातावरण है। खंडवा जिले का हर गांव गांव हर शहर राममय हो गया। भवानी माता मंदिर परिसर में अयोध्या के श्रीराम मंदिर पर केंद्रित आकर्षक रंगोली भी बनाई गई। साथ ही खंडवा के जूना राम मंदिर रामगंज स्थित मंदिर में बड़ी संख्या में क्षेत्रवासी उपस्थित होकर इस कार्यक्रम को धूमधाम के साथ मनाया। पंधाना, हरसूद, खालवा, रोशनी, पटाजन सहित अन्य नगर भी रोशनी से जगमगा उठे। कटनी जिले में हर्ष और उल्लास के बीच गांव और शहरों में आतिशबाजी की गई। मंदिरों, नदियों और जलाशयों के तटों पर दीपदान किए गए। जबलपुर के ग्वारीघाट स्थित मां नर्मदा तट में लोक निर्माण मंत्री राकेश सिंह के नेतृत्व में दीपोत्सव का आयोजन किया गया। ग्वारीघाट के सभी घाटों को इक्यावन हजार दीपों से सजाया गया। मंडला जिले में सुंदरकांड, हनुमान चालीसा, रामधुन, भगवान की शोभा यात्रा सहित विविध धार्मिक आयोजन किए गए। शाम को मंदिरों में रामज्योति, पांच दीपक घरों में जलाए गए। पूरे जिले में दीपावली के समान उत्सवी माहौल रहा। रीवा जिले में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसी क्रम में पचमठा धाम में इक्कीस हजार दीपमालाओं का प्रज्वलन हुआ। साथ ही मां बीहर की आरती की शुरुआत भी हुई। इस अवसर पर आकर्षक लाइटिंग के साथ आतिशबाजी भी की गई। कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल ने हिस्सा लिया। विदिशा में दीपावली जैसा नजारा दिखा।
शाम से ही समूचे जिले में जोरदार आतिशबाजी की जा रही है। विदिशा जिला श्रीराम की भक्ति में लीन दिखाई दिया। सतना जिले के चित्रकूट क्षेत्र के प्रसिद्ध स्थल सिद्धा पहाड़ में श्रीराम की विशाल नवनिर्मित प्रतिमा और सिद्धा पहाड़ को धार्मिक स्थल के रूप में विकसित करने के लिए किए गए विकास कार्यों का लोकार्पण किया गया। सांसद गणेश सिंह ने भगवान श्रीराम की प्रतिमा का अनावरण कार्यक्रम में हिस्सा लिया। नर्मदापुरम जिला भी राममय हो गया। सुबह से ही नर्मदांचल की गली गली में राम कीर्तन की धुन और जय सियाराम के जयकारे सुनाई दे रहे थे। चौक चौराहे आकर्षक लाइटिंग के साथ केसरिया ध्वज से पटे हुए नजर आए। जिले के पावन सेठानी घाट और चौक काली मंदिर, ग्वालटोली स्थित काली मंदिर सहित जिले के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में अयोध्या में आयोजित कार्यक्रम का सजीव प्रसारण किया गया। डिंडौरी जिले में उत्सव का वातावरण दिखा। मंदिरों में विशेष पूजा पाठ, कीर्तन आदि का आयोजन किया गया। विभिन्न संस्थाओं द्वारा भी विविध तरह के आयोजन किए गए, जिसमें समूचा जिला राममय प्रतीत हो रहा था। बैतूल में जनमानस कल्याण संस्थान Madhya Pradesh team police India reform ने जिला चिकित्सालय में अभिनव कार्यक्रम आयोजित किया। संस्थान ने कल जन्म लेने वाले नौ बच्चों को भगवान राम का स्वरूप मानकर प्रभु राम के चरित्र को चिर स्मृतियों के रूप में संजोने चांदी के लॉकेट उपहार स्वरूप भेंट किए। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर कल शाम नईदिल्ली में अपने आवास पर राम ज्योति प्रज्वलित की। श्री मोदी ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट पर राम ज्योति की झलकियां साझा की। प्रधानमंत्री के आह्वान पर देश भर में लोगों ने शुभ अवसर पर मिट्टी के दीपक जलाए। भाजपा अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने अपने परिवार के साथ अपने आवास पर राम ज्योति जलाई। केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी भी इस शुभ अवसर पर कनॉट प्लेस में दीपोत्सव में शामिल हुईं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कल शाम नईदिल्ली में 19 असाधारण प्रतिभावान बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया। पुरस्कार विजेता बच्चों को कला और संस्कृति, बहादुरी, नवाचार, सामाजिक सेवा और खेल के क्षेत्र में इनकी उपलब्धियों के लिए देश के सभी क्षेत्रों से चुना गया था। राष्ट्रपति ने पुरस्कार समारोह में मध्यप्रदेश के मास्टर अवनीश तिवारी को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया। राष्ट्रपति श्रीमती मुर्मू ने मास्टर अवनीश को पदक, प्रमाण पत्र और प्रशस्ति पत्र दिया। इंदौर के नौ वर्षीय मास्टर अवनीश को सामाजिक सेवा में उत्कृष्टता के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया है। मास्टर अवनीश डाउन सिंड्रोम से प्रभावित एक विशेष बालक हैं। सात वर्ष की आयु में उन्होंने माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप तक सफल ट्रैकिंग की है। वर्ष 2022 में श्रेष्ठ दिव्यांग बालक पुरस्कार पाने वाले वे सबसे कम उम्र के बालक थे। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने कहा कि युवा पीढ़ी को सही दिशा दिखाना हमारा कर्तव्य है, जिससे वे अपनी प्रतिभा और ऊर्जा का सही उपयोग कर सकें। राष्ट्रपति मुर्मू ने युवाओं से कम से कम एक खेल सीखने और उसमें भाग लेने का आग्रह किया। श्री मोदी आज प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेताओं से संवाद करेंगे। पुरस्कार विजेता बच्चे 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस परेड में भी शामिल होंगे। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के मुख्य आतिथ्य और केंद्रीय कोयला खान और संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी की अध्यक्षता में आज भोपाल में दूसरा राज्य खनिज मंत्री सम्मेलन होगा। इसमें बीस राज्यों के खनन मंत्री भाग लेंगे। खान मंत्रालय द्वारा इस अवसर पर माइनिंग एंड बियॉन्ड विषय पर प्रदर्शनी का आयोजन मिंटो हॉल परिसर में किया जाएगा। इसमें मध्यप्रदेश सरकार के अलावा जीएसआई, डीएमएफ, प्रमुख खनन कंपनियाँ, निजी एजेंसियाँ और स्टार्टअप्स अपनी उपलब्धियों को प्रदर्शित करेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव कल भोपाल में बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम, किशोर न्याय अधिनियम और पॉक्सो अधिनियम की जागरूकता के लिए आयोजित राज्य स्तरीय कार्यशाला का शुभारंभ करेंगे। गणतंत्र दिवस के अवसर पर राजभवन आमजन के लिए 25 जनवरी से 27 जनवरी तक निर्धारित अवधि के लिए खुला रहेगा। इस अवसर पर राजभवन में केंद्रीय संचार ब्यूरो भोपाल द्वारा विकसित भारत संकल्प यात्रा पर आधारित हमारा संकल्प विकसित भारत और मध्यप्रदेश स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों पर आधारित चित्र प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है। ब्यूरो के सांस्कृतिक दल द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम और कठपुतली के शो भी प्रदर्शित किए जाएँगे। इस बीच प्रदेश में विकसित भारत संकल्प यात्रा जारी है। इसके तहत कल कटनी में दस गांवों में शिविर आयोजित किए गए। संकल्प यात्रा ग्राम पंचायत कन्नौर, पटौरी, मझगवा, सैलारपुर, दशरमन, बिचुआ, करहियाकला, बड़ा गांव, उर्दानी, सहजरा पहुँची। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नीमच में कृषि विज्ञान केंद्र मसाला फसलों के मूल्य संवर्धन विषय पर सात दिवसीय तकनीकी प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। चौदहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस पच्चीस जनवरी को पूरे देश में मनाया जाएगा। इस अवसर पर बैतूल में भी मतदाता दिवस की शपथ दिलाई जाएगी। शिवपुरी में परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के अंतर्गत प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा दिए गए मंत्रों पर आधारित जिला स्तरीय चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय शिवपुरी में आज आयोजित किया जाएगा। इंदौर के डेवलपमेंट प्लान 2021 को जनप्रतिनिधियों से विचार विमर्श के बाद अंतिम रूप दिया जाएगा। डेवलपमेंट प्लान के संबंध में जनप्रतिनिधियों से विचार विमर्श के लिए शीघ्र ही बैठक आयोजित की जाएगी। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।